फ्रेंड अस्सलाम वालेकुम। आज हम RHCSA का लेक्चर नंबर थर्टीन का पार्ट टू स्टार्ट करेंगे। लेक्चर नंबर थर्टीन के पार्ट वन के अंदर हमने देखा था कि हमारे पास सिस्टम डी क्या होते हैं। सिस्टम डी के बाद हमने देखा सिस्टम डी कौन कौन से होते हैं, रेस्क्यू टारगेट क्या होता है, प्रोसेस, उसके बाद हमारे पास इमरजेंसी टारगेट क्या होता है, मल्टी यूज़र टारगेट क्या होता है, ग्राफिकल टारगेट क्या होता है और रीबूट टारगेट क्या होता है। उसके बाद हमने देखा था प्रोसेस देखा था, प्रोसेस हमारे पास कौन कौन से होते हैं, पेरेंट प्रोसेस क्या होता है, चाइल्ड प्रोसेस क्या होता है, बैकग्राउंड पे प्रोसेस को किस तरह यूज़ कर सकते हैं और फोरग्राउंड पे प्रोसेस को किस तरह यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमने देखा था कि प्रोसेस की कितनी स्टेट होती हैं, रनिंग स्टेट कौन सी होती है और वेटिंग स्टेट कौन सी होती है, और उसके बाद स्टॉप स्टेट कौन सी होती है और ज़ोंबी स्टेट कौन सी होती है। अब हम देखेंगे कि अब हम देखेंगे हमारे पास हमने जो देख लिया था, अब हम देखेंगे सीपीयू। अब हम अब देखेंगे मशीन को किस तरह मॉनिटर किया कर सकते हैं, अपने प्रोसेस को किस तरह हम कंट्रोल कर सकते हैं, सीपीयू इंफॉर्मेशन क्या होती है, इंटरेक्टिव सी प्रोसेस क्या होते हैं। उसके बाद हम देखेंगे उनकी प्रायोरिटी किस तरह सेट कर सकते हैं, उसके बाद उसकी रीनाइस वैल्यू किस तरह सेट कर सकते हैं। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने पढ़ा था state of process in Linux. अगर आपको ये समझ नहीं आई state of process in Linux किस तरह काम करता है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको स्टेट्स का पता होना चाहिए होना चाहिए रनिंग स्टेट क्या होती है, वेटिंग स्टेट क्या होती है, स्टॉप स्टेट क्या होती है, ज़ोंबी। ख़ासतौर पे आपको ज़ोंबी स्टेट का पता होना चाहिए, ज़ोंबी स्टेट क्या होती है, क्योंकि अक्सर प्रोसेस देखे जाते हैं ऐसा प्रोडक्शन लेवल के अंदर कि बहुत प्रोसेस ऐसे होते हैं जो ज़ोंबी स्टेट के अंदर चले जाते हैं, स्टक हो जाते हैं, हॉल्ट हो जाते हैं और बाद में हमें वो इश्यूज कर रहे होते हैं, तो हमें उनको किल करना लाजमी होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं व्यू एक्टिव प्रोसेस, कि हम अपनी मशीन के ऊपर प्रोसेस को किस तरह मॉनिटर कर सकते हैं और किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं। There are several current Linux tools, different tools हैं। मैं कुछ तीन कुछ टूल्स हम डिस्कस करेंगे लिनक्स के अंदर जो बाय डिफ़ॉल्ट कमांड्स आती हैं। अगर आपको उसके अलावा कोई और टूल्स करने हैं तो आपको उस, उनके आपको उनके लिए पैकेजेस इंस्टॉल करने पड़ेंगे। कुछ monitoring सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं जिस तरह नेगुस है, ज़ैबिक्स है, और डिफरेंट monitoring टूल्स आ जाते हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। बेसिक कमांड्स हैं छोटी मोटी monitoring के लिए, आप वो यूज़ कर सकते हैं। There are there there are several Linux tools for viewing, listening, running process on the system. The two traditional and one all are PS and top commands. PS command is display information about a selection of active process on a system. अगर मैं यहाँ पर अच्छा इसका साइज थोड़ा सा मैं छोटा करता हूँ, अब मैं यहाँ पर पीएस की कमांड देता हूँ तो मैं चेक करना चाहता हूँ मेरी मशीन के ऊपर इस टाइम एक्टिव प्रोसेस कौन कौन से हैं, तो P S dash A U X. अब ये मेरे पास मशीन के ऊपर सारे मेरे पास प्रोसेस, एक मिनट मैं इसका ज़रा आउटपुट इसकी कम करते हैं और इसको one by one page by page देखते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमारे पास जो मेन ऊपर है टेबल है, एक सॉरी कहाँ ये चला गया, अच्छा मेन ऊपर जो चीज़ है ये है आपके पास जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये ये आपको चेक करना है, देखना है क्या चीज़ है। सबसे पहले है यूज़र है कि ये जो प्रोसेस हम देख रहे हैं, जो ये कमांड किस जो एग्जीक्यूट हुई है वो एज अ प्रोसेस हुई हुई है कि यहाँ कोई भी स्क्रिप्ट है या कोई फाइल है जो ओपन है या कोई स्क्रिप्ट रन हो रहा है, कोई कमांड रन हो रही है, वह सारी की सारी एज अ प्रोसेस एग्जीक्यूट होती हैं, तो वो प्रोसेस या वो कमांड किस यूज़र ने चलाई हुई है वो आपको ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे यूज़र बता रहा है। इस टाइम मेरे पास जितनी भी कमांड्स चल रही हैं, एग्जीक्यूट हो रही हैं, वो सारी की सारी कौन यूज़र चला रहा है, रूट यूज़र चला रहा है। सबसे पहले उसके बाद आती है पीआईडी यानी प्रोसेस आईडी, उस कमांड की प्रोसेस आईडी क्या है, उसके बाद कितना सीपीयू परसेंट वो यूज़ कर रहा है, कितनी वो मेमोरी परसेंट यूज़ कर रहा है, उसके बाद कितना टाइम हो गया उसको स्टार्ट हुए हुए, उसके बाद उसकी कमांड है। तो ये दो चीज़ें जो टी टी वाई है, आर एस एस है, वी एस जी है, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे ये क्या चीज़ें हैं। साथ उसके साथ कुछ स्टैट्स की भी चीज़ें आ रही है, ये भी हम देखेंगे ये क्या चीज़ें हैं। फिलहाल अभी हम देखते हैं परसेंटेज मेमोरी क्या चीज़ है, percentage C P U, P I D और यूज़र साथ की कमांड। ये हमने चार चीज़ें देखनी है। मेनली आपको पी एस की कमांड के अंदर यही चार चीज़ें देखने को देखनी मिलती हैं, नोट करनी, monitoring करने के लिए। CPU, mem, memory, PID, user और कमांड। पहला यूज़र, पहली देखें, पहली लाइन के अंदर जो प्रोसेस आईडी है वो किसका वन है, किस उसका यूज़र कौन सा रूट है, 0.1% सीपीयू यूज़ हो रहा है, 0.4% मेमोरी यूज़ हो रही है। ये कमांड का, इसकी कमांड क्या है, slash U S R slash lib system D, system D is equal dash dash switch. ये जो प्रोसेस है पी आई डी वन, जो प्रोसेस वन है, ये कौन इसको इनिशियलाइज, इनिशियलाइज करता है, इसको कर्नल इनिशियलाइज करता है बूट टाइम के ऊपर। उसके बाद हमारे पास सारे प्रोसेस आते हैं हमारे पास, ये सारे उनके प्रोसेस आईडीज़ हैं, ये उनके रूट्स हैं, ये उनका प्रोसेस टाइम है। देखें यहाँ पर अब सीपीयू भी ज़ीरो परसेंट है, मेमोरी भी ज़ीरो परसेंट है, ये प्रोसेस यूज़ ही नहीं हो रहे।
ये मेरी मशीन के ऊपर सारे प्रोसेस हैं जो इस टाइम चल रहे हैं। अब ये भी सारा प्रोसेस है जो एग्जीक्यूट हो रहे हैं, रूट उसको चला रहा है, आगे उसकी कमांड उसको चला रहा है। ये बाय डिफ़ॉल्ट सारे सिस्टम प्रोसेस हैं। मैंने अभी तक कोई ऐसा प्रोसेस नहीं चलाया हुआ जो मैं आपको यहाँ पर दिखा सकूँ। ये सारे के सारे जो हैं वो सिस्टम प्रोसेस हैं, मेरे अपना चलाया हुआ प्रोसेस कोई नहीं है। तो मैं अपना एक प्रोसेस चला लेते हैं हम लोग भी, फिर उसको चेक करते हैं। ये अभी तक सारे कौन से हैं, सिस्टम प्रोसेस हैं सारे जो सिस्टम ने खुद चलाए हुए हैं मेरी मशीन के ऊपर। इस टाइम अगर मैं आपको दिखाऊं कितने प्रोसेस मेरी मशीन के ऊपर चल रहे हैं, मेरी मशीन के ऊपर 528 प्रोसेस इस टाइम रनिंग स्टेट के अंदर हैं जो मेरी मशीन के ऊपर चल रहे हैं। लास्ट में ये देखें एक command P S is equal to ask जो हमने खुद चलाई थी कमांड, उसका भी एक प्रोसेस क्रिएट हुआ है। उसकी प्रोसेस आईडी क्या है, five three five seven seven five three four. तो उसको किस यूज़र ने चलाया, उसको रूट यूज़र ने चलाया हुआ है। ठीक है, अब हम आगे चेक करते हैं। अगर मैं यहाँ पर कोई कमांड एग्जीक्यूट कराता हूँ, ऊपर अगर आप नोट करें slash U S R slash sixty four slash Firefox, Firefox का भी एक चल रहा है प्रोसेस सेवन डबल वन सेवन, ये किसने चलाया है, रूट यूज़र ने चलाया हुआ है। ये हम पी एस से भी चेक कर सकते हैं, P S is equal to ask करके भी हम चेक कर सकते हैं हमारी मशीन के ऊपर इस टाइम एक्टिव प्रोसेस कौन कौन से हैं। अगर मैं उसके बाद अगली कमांड क्या काम करती है, टॉप की सिस्टम monitoring टूल है। Top is a powerful tool that offer you are dynamic real view, real time view of our running system. अगर मैं रियल टाइम देखना चाहता हूँ अपनी एप्लीकेशन को, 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 कौन कौन सी मेरी एप्लीकेशन या कौन कौन सी मेरी कमांड सबसे ज़्यादा C P U RAM use कर रही है, तो मैं उसके लिए टॉप की कमांड यूज़ करूँगा। पी एस में मेरे पास सिर्फ ये बताता है कि पी एस में मेरे पास कौन कौन सी कमांड, कौन कौन सा प्रोसेस एक्टिव स्टेट में है। पी एस की कमांड जो मुझे बताती है वो मुझे ये बताती है कि कौन कौन से प्रोसेस मेरे पास एक्टिव स्टेट के अंदर है और उनकी प्रोसेस आईडी क्या है। टॉप की कमांड ये बताती है कि मेरे पास रन टाइम के ऊपर कि कौन कौन सी एप्लीकेशन या कौन कौन सी कमांड्स या कौन कौन से प्रोसेस कितना सीपीयू कितनी मेमोरी यूज़ कर रहे हैं और किस यूज़र के अंडर अंडर वो चल रहे हैं। तो टॉप की कमांड अगर मैं एंटर करता हूँ तो ये मेरे पास कुछ इन्फॉर्मेशन आ रही है। सबसे पहले ऊपर देखें कि मेरी मशीन को अप है, जो मेरी मशीन है उसको अप हुए कितने मिनट हो गए हैं, थर्टी टू मिनट्स हो गए हैं। मशीन के ऊपर टू यूज़र्स हैं। लोड इस टाइम क्या है, zero point one percent, zero point eleven eleven है, लोड है ज़ीरो पॉइंट ये है, तो ये सब कुछ ये लोड है मेरे पास इस टाइम एवरेज लोड है। उसके बाद टास्क, टास्क देखें कितने हैं, टू फिफ्टी सिक्स टोटल टास्क है, जिसमें से एक रनिंग के अंदर है, five to five sleeping state के अंदर है, स्टॉप इस टाइम कोई नहीं है और ज़ोंबी इस टाइम कोई नहीं है। हमें यहाँ पर टॉप की कमांड के अंदर ज़ोंबी भी देखने होता है। अगर यहाँ पे कोई ज़ोंबी आ रहा है प्रोसेस तो मैं उसको किल करूँगा प्रोसेस, ताकि वो इस ज़ोंबी प्रोसेस की स्टेट से वो निकल जाए, ज़ोंबी स्टेट से वो प्रोसेस निकल जाए। उसके बाद आता है कि सीपीयू, टोटल सीपीयू मेरे पास कितना परसेंट यूज़ हो रहा है। अब सीपीयू को भी उसने डिफरेंट डिवाइड, डिफरेंट चीज़ों के अंदर उसने डिवाइड किया हुआ है। जो ये सीपीयू है ये मेरे पास यूज़र यूज़ कर रहा है कि मेरे पास यूज़र की जो है रूट यूज़र जो है इस टाइम मेरे पास एक ही यूज़र है, हम उसी यूज़र से कनेक्टेड हुए हुए हैं, लॉगिन हुए हुए हैं। तो जो यूएस जो यूज़र है वो सिर्फ रूट जो यूज़र है वो थ्री परसेंट यूज़ कर रहा है, सिस्टम जो है वो वन परसेंट यूज़ कर रहा है, नाइस वैल्यू इस टाइम कोई नहीं है, आईडी मेरे पास जो है वो नाइन्टी थ्री परसेंट है, वेट जो है वो इस टाइम कोई परसेंट नहीं यूज़ कर रहा। इसके अलावा डिफरेंट ये इंफॉर्मेशन है जो हमारे पास सीपीयू पे आ रही है डिफरेंट यूजर्स के अकॉर्डिंग, डिफरेंट इवेंट्स के अकॉर्डिंग। उसके बाद हमारे पास मेमोरी है, ये मेरे पास किलोबाइट्स के अंदर मेमोरी शो कर रहा है, टोटल कितनी है, फ्री कितनी है और यूज़ कितनी है। उसके बाद स्वैप है, स्वैप कितनी यूज़ हो रही है और कितनी फ्री है और टोटल कितनी है, ये चीज़ें। उसके बाद ये यहाँ पे आ जाती हैं हमारे पास पी I डीज आती हैं सबसे पहले स्टार्ट में, उसके बाद यूज़र आ जाते हैं, फिर उसके बाद प्योरिटी आ जाती है, फिर उसके बाद प्रोसेस प्योरिटी आ जाती है, उसके बाद हमारे पास नाइस वैल्यू आ जाती है, इसके बाद हमारे पास percentage CPU, percentage memory, time आ गया और उसके बाद उनकी कमांड आ गई। जो ये चीज़ें रह गई हैं ये हम बाद में डिटेल में लेक्चर करेंगे, जब हम monitoring को और डिटेल में देखेंगे तब हम इन चीज़ों को मॉनिटर करेंगे। हो सकता है ये आर एस ए ई के लेक्चर के अंदर हम इसको थोड़ा सा डिटेल में देखें, या हो सकता है इसी सीरीज़ के एंड पे कहीं हम इन चीज़ों को डिटेल में देखें। तो ये मेरे पास था सारा इन्फॉर्मेशन। ये देखिए मेरे पास टॉप की कमांड जो अभी मैंने चलाई हुई है उसका जो पी आई डी आ रहा है वो सेवन सिक्स वन टू आ रहा है, यूज़र नेम उसका ये है। जीनोम शेल जो हमारे पास ग्राफिकल इंटरफेस है उसके लिए जीनोम टर्मिनल है या जीनोम शेल आ रहा है, जी ये सारी इन्फॉर्मेशन, ये प्रोसेस जिस तरह जिस तरह उनकी सीपीयू इंक्रीज होता है टॉप पर आ रहा है, जिस तरह जो सबसे ज़्यादा सीपीयू यूज़ कर रहा है वो या मेमोरी यूज़ कर रहा है वो टॉप पे आई थी, उसके बाद वो नीचे आया था। ये सिस्टम डी आ रहा है हमारे पास जो प्रोसेस जिसका वन है।
ठीक हो गया। इसके अलावा मैं रैम दिखा देता हूँ, रैम कितनी है अगर मैंने इसमें देखना है, ये मेरे पास रैम आ रही है वन पॉइंट एट अठारह सौ, ये मेरे पास तकरीबन टू जी बी की रैम लगी हुई है इसके अंदर। कितनी यूज़ हो रही है, five seven one M B use हो रही है। फ्री कितनी, फाइव फोर सेवन फ्री है। उसके बाद स्वैप है, स्वैप मेरे पास तकरीबन टू पॉइंट फाइव जी बी की है, नहीं बल्कि ज़्यादा two point twenty six G B की है मेरे पास स्वैप है। तो स्वैप हाँ ट्वेंटी सिक्स जी बी की मेरे पास स्वैप है, ये जो लास्ट में हमने स्वैप बनाई थी इसकी वजह से वो ट्वेंटी सिक्स जी बी की मेरे पास स्वैप है, जो कि अभी के अभी यूज़ नहीं हो रही, सारी की सारी वो फ्री पड़ी हुई है। उसके बाद Glance, Glance system monitoring tools, Glance is relatively new system monitoring tools with advance features. मैं चेक करता हूँ कि मेरे पास ग्लैंस की कमांड है कि नहीं है। Glances, glances command not found, तो मुझे इसके लिए पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा ग्लैंस का। तो हम इस कमांड को थोड़ी सी डिटेल में बाद में देखते हैं, मैं इसका पैकेज देख लेता हूँ, फिर इसके बाद इंस्टॉल करते हैं। V M stat, V M stat क्या करते हैं, वर्चुअल मेमोरी स्टैटिस्टिक्स है। Linux V M stat command use to display statistics of virtual memory, kernel thread, disk, system process, I O blocks, interrupts, CPU activity and much more. By default, system stat command is not available under Linux system. You need to install packages called sysstat dash include a vmstat programs. मैं चेक करता हूँ मेरे पास कमांड है कि नहीं है। मेरे पास कमांड है सिस्टम स्टैट की, क्योंकि मेरे पास ग्राफिकल इंस्टॉलेशन हुई हुई है। ग्राफिकल इंस्टॉलेशन के अंदर जो सिस्टैट का पैकेज है वो इंस्टॉल होता है। तो हमने क्या क्या चेक किया था, क्या क्या डिस्प्ले कराता है वो सिस्टम वर्चुअल मेमोरी डिस्प्ले करवाता है हमारे पास। वर्चुअल मेमोरी हमारे पास कौन सी होती है, ये स्वैप वाली, ये स्वैप वाली हमारे पास वर्चुअल मेमोरी है, ठीक है। उसके बाद ये मेमोरी आ गई है, वर्चुअल मेमोरी है। उसके बाद स्वैप है, आईओ इनपुट है, सिस्टम रिलेटेड प्रोसेस और सीपीयू है। अब सीपीयू के अंदर वो क्या चीज़ें डिवाइड कर रहा है, यूज़र कितना यूज़ कर रहा है, सिस्टम कितना यूज़ कर रहा है, आईओ वेट कितना है, उसके बाद उससे उसके स्टैट्स कितने हैं। इसी तरह ये मेरे पास प्रोसेस आ रहे हैं, ठीक हो गया। ये मेरे पास वीएम स्टैट की इंफॉर्मेशन थी। List open files, L, L S O F, L S O F command use in many Linux Unix like system that is used to display list of all open files and the process. L O S करता हूँ, एल एस ओ एफ, तो ये मेरे पास जो जो ओपन फाइल्स थी मेरे मशीन के ऊपर वो सारी इसकी इंफॉर्मेशन दिखा रहा है। इसको मान को मैं ज़रा मोर कर लेता हूँ।
सबसे पहले क्या ऊपर इंफॉर्मेशन आ रही है, कमांड आ रही है, उसके बाद उसकी पीआईडी आ रही है, उसके बाद यूज़र आ रहा है, उसके बाद उसकी डिवाइस आ रही है, इसका साइज़ कितना है और उसका इसकी नोड क्या है, यानी इसका आई नोड नंबर क्या है, उसके बाद इसका नेम क्या है, यानी क्या फाइल है, कमांड कौन सी है, फाइल कौन सी है, ये वो सब चीज़ें इंफॉर्मेशन आ रही है, फाइल कहाँ पे पड़ी हुई है, ये साथ उसकी सारी लोकेशन आ रही है। हम देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या इंफॉर्मेशन वो देता है। L O S the open file include a disk file, network sockets, pipes, devices and process. Devices आ गई, ये टाइप आ गई, टाइप किस टाइप की वो हमारे पास फाइल है, उसका साइज़ क्या है, उसका आई नोड नंबर क्या है, नेम यानी उसकी लोकेशन क्या है, किधर पे वो फाइल कहाँ पे पड़ी हुई है, किस लोकेशन के ऊपर, प्रोसेस आईडी इसका क्या है और इसकी कमांड क्या है। ये देखिए सारी की सारी वन पे आ रहे हैं, यानी कुछ वन पे आ रहे हैं, कुछ ये इनके प्रोसेस हैं जो हमारे पास सिस्टम्स ने जनरेट की हुई हैं एल ओ एस फाइल्स। उसके बाद नेट स्टैट की कमांड। नेट स्टैट की कमांड क्या करती है? Netstat is a command line tool for monitoring incoming and outgoing network packet statistics as well as interface statistics. It is very useful tool for every system administrator to monitoring network performance and troubleshoot network related problems. Netstat की कमांड क्या काम करती है? नेट स्टैट की कमांड ये काम करती है कि मेरी मशीन के ऊपर इस टाइम कौन कौन सी पोर्ट्स ओपन है, किस सर्विसेज के अगेंस्ट मेरे पास पोर्ट्स ओपन है, वो मैं चेक करता हूँ। हम अक्सर ये करते हैं, अक्सर हम चेक कर रहे होते हैं कि मेरे पास अगर मैं कोई सर्विस एक्सेस करता हूँ, यानी मैं चेक करता हूँ अगर मैं वेब पे कोई एक्सेस करता हूँ, मैंने कोई वेब सर्वर कॉन्फ़िगर किया अपने पास, तो मैं उसको एक्सेस कर रहा हूँ तो मेरे पास एक्सेस नहीं हो रहा, तो मैं चेक करता हूँ आके जो वेब की पोर्ट है 80 है, या मैंने कोई कस्टम पोर्ट रखी हुई है, बाय डिफ़ॉल्ट 80 होती है, अगर मैं कोई कस्टम पोर्ट रखी हुई है तो मैं चेक करता हूँ वो पोर्ट ओपन है कि नहीं है। अगर वो पोर्ट ओपन नहीं है तो मैं फिर सर्विस को रिस्टार्ट करूँगा या सर्विस को रीलोड करूँगा, तो मैं चेक करूँगा तब ओपन हुई कि नहीं हुई, या मेरी प्रॉपर सर्विस रीस्टार्ट हो गई है कि नहीं हुई। तो मैं नेट स्टैट की चेक करता हूँ। नेट स्टैट क्या कमांड करती है, A U T A U T A T U N P. A T U N P का मतलब ये है कि ए का मतलब है ऑल, सारी की सारी दिखाओ, टी का मतलब है टी सी पी की पोर्ट्स दिखाओ, यू का मतलब है यू डी पी की पोर्ट्स दिखाओ, एन का मतलब है नंबर्स में, और पी है प्रोटोकॉल। ये देखें इस टाइम मेरे पास पी ए प्रोसेस आईडी है, सॉरी प्रोटोकॉल्स कह रहा था, प्रोसेस आईडी है पी। इस टाइम मेरे पास जो टीसीपी की कुछ पोर्ट्स हैं, कुछ मेरे पास यूडीपी की पोर्ट्स हैं। ये 53 बाय डिफ़ॉल्ट मेरी मशीन के ऊपर ऑन होती है। डीएनएस की जो सर्विस है बाय डिफ़ॉल्ट मेरे पास ऑन होती है। असल में डीएनएस मास्क, मास्क की ऑप्शन सर्विस है, ये बाय डिफ़ॉल्ट मेरी मशीन के ऊपर इसलिए ऑन है क्योंकि मैंने अपनी मशीन के ऊपर, अ, असल में मैंने जो मशीन है वो मैंने, अ, वी, वी, वी एम वेयर के अंदर इंस्टॉल की है। वी एम वेयर की वजह से ये मेरे पास सर्विस इनेबल आ रही है डीएनएस मास्क की। जब आप फिजिकल के ऊपर, अ, रेड हैट की इंस्टॉलेशन करेंगे तो वहाँ पर ये डीएनएस मास्क की ऑप्शन नहीं होगी। उसके बाद ये एस एस एच डी की सर्विस है, उसकी पोर्ट कौन सी है, 22 पोर्ट है और ये एस एस डी है, उसके जो एस एस डी सर्विस का नाम है, इसकी प्रोसेस आईडी है, इसकी जो स्टेट है वो लिसन है इस टाइम। जब मैं इसको एक्सेस करूँगा इस पोर्ट के थ्रू 22 पोर्ट को जब मैं हिट करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास जो स्टेट होगी वो लिसन के साथ स्टेब्लिश भी आ जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर ये कप्स की सर्विस है, कप की सर्विस भी बाय डिफ़ॉल्ट ऑन होती है। किसके ऊपर ऑन है? टी सी पी सिक्स के ऊपर ऑन है। ये आई पी वी सिक्स के ऊपर ऑन है, आई पी वी फोर के ऊपर ऑन नहीं है। इसी तरह जो मेरे पास एस एस एच की सर्विस है वो कहाँ पर ऑन है? मेरे पास टी सी पी, टी सी के ऊपर ऑन है, यानी आई पी वी फोर के ऊपर ऑन है। इसके अलावा नेट स्टार्ट की कमांड को उन्होंने रेड हैट के सेवन के अंदर उन्होंने एडवांस कर दिया बहुत ज़्यादा, और कुछ कमांड्स को इन्होंने साथ रिप्लेस कर दिया नेट स्टैट को। अगर आप नेट स्टैट यूज़ करना चाहते हैं सेवन के अंदर तो यूज़ कर सकते हैं ईजिली। मैं ज़्यादा ज़्यादा यूजेबल जो मेरे हैंड पे है, जो प्रैक्टिस में है मेरे पास, वो नेट स्टैट है, क्योंकि मैं ज़्यादातर यूज़ नेट स्टैट की कमांड ही करता हूँ। ईजिली यूजेबल है, फ्रेंडली है, ईजिली आपको चीज़ों को समझ आ रही है कि प्रोटोकॉल है, रिसीव पैकेट है, सेंड पैकेट है, लोकल एड्रेस किया है, फॉरगिवन एड्रेस किया है, फॉरगन एड्रेस किया है, स्टेट किया है, उसकी प्रोसेस नेम किया है, उसकी पीआईडी किया है। एक और कमांड है जिसके थ्रू हम चेक कर सकते हैं कौन कौन सी पोर्ट्स ओपन है, वो इन्होंने सेवन के अंदर इंट्रोड्यूस करवाई है कमांड, वो है डबल एस। डबल एस के अंदर अब आपको देखें काफ़ी ज़्यादा डिटेल आ रही है, तो मैं थोड़ा सा इसको वन बाय वन देखते हैं, पेज बाय पेज। अब देखें, सॉरी, एस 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 के अंदर, एस एस के अंदर कमांड के अंदर उन्होंने काफ़ी इसको इंक्रीज़ कर दिया, काफ़ी ज़्यादा इन्होंने इंफॉर्मेशन कर दी है इसके अंदर दे दी, एक्सटेंड कर दी इसको, इन्हांस कर दी इस कमांड को नेट स्टैट से। पहले नेट आईडी है, स्टेट्स है, इसकी स्टेट कौन सी स्टेब्लिश है, पैकेट सेंड रिसीव हो रहे हैं, लोकल एड्रेस है, साथ उसकी पोर्ट है, पेयर एड्रेस है, साथ उसकी पोर्ट है।
मैं ज़्यादा मैं इस कमांड से ज़्यादा फेमिलियर नहीं हूँ क्योंकि मैंने अक्सर इस कमांड को यूज़ नहीं किया, बहुत कम मैं इस कमांड को यूज़ करता हूँ। मुझे जो आदत है वो तो मेरी नेट स्टैट की कमांड है। आज भी हम प्रोडक्शन लेवल के ऊपर नेट स्टैट की कमांड ही यूज़ कर रहे होते हैं, चेक करते हैं। एस एस कमांड तो इन्होंने अब इंट्रोड्यूस करवाई है, तो मैं ज़्यादातर मुझे इस चीज़ों में इतनी ज़्यादा इसकी इन्फॉर्मेशन है, कुछ चीज़ों को मुझे इसका आइडिया है, कुछ में इसका मुझे आइडिया नहीं है इन कमांड्स के अंदर, एस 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 की कमांड की आउटपुट के अंदर, इसलिए मैं यूज़ नेट स्टैट की। अगर मैंने सिंपल टीसीपी की पोर्ट देखनी है तो मैं सिर्फ टीसीपी की देख लूँगा, अगर मैंने सिर्फ यूडीपी की देखनी है तो मैं सिर्फ यूडीपी की पोर्ट्स देख लूँगा। नेट स्टैट बहुत ईजी है, अंडरस्टैंडेबल है, ह्यूमन फ्रेंडली है, तो हम इजीली यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद htop. Htop is a much advance interactive and real time Linux process monitoring tool. This is much uh, similar to the Linux top command, but it has some rich feature like user-friendly in, in interface to manage process, shortcut keys, vertical and horizontal view of process, and much more. Htop is a third-party tool, does not include in Linux system. You need to install it Yum packages manage tool. Same to same जिस तरह हमने टॉप की कमांड यूज़ की थी, सेम आउटपुट एच टॉप का भी सेम यही आउटपुट आता है, थोड़ा सा इन्हांस है, उसमें काफ़ी इजीली अंडरस्टैंडेबल चीज़ें हैं। जिस तरह ये ऊपर हमारे पास इजीली अंडरस्टैंडेबल नहीं हो रही चीज़ें, ये आईडी क्या है, डब्ल्यू डब्ल्यू ए क्या है, एच आई क्या है, एस आई क्या है, एन आई क्या है, एस वाई क्या है, यू एस क्या है, इजीली अंडरस्टैंडेबल नहीं है। फिर हम इसमें different shortcut commands easily use नहीं कर सकते, तो हम उसके अंदर एच टॉप के अंदर इजीली शॉर्टकट कमांड भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको एच टॉप की कमांड दिखाता हूँ। इंस्टॉल, उसके लिए पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा एच टॉप का। सॉरी, चलो यहाँ पे packages dot O R G website है, ये है लिनक्स की, इसमें हर किस्म का आपको सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, बहुत बेहतरीन और बेस्ट वेबसाइट है। तो यहाँ पर मैं एच टॉप का पैकेज सर्च करता हूँ, तो ये मेरे पास Red Hat six CentOS seven, Red Hat seven एक ही चीज़ है। तो यहाँ पे पैकेजेस रेड हैट सेवन के नहीं पड़े हुए, तो मैं यहाँ पर सेंटोस के मैं तो मैं काम करता हूँ, उससे पहले मैं एक ईपीएल डैश रिलीज़ का पैकेज है वो मैं इंस्टॉल करता हूँ। मैं चेक कर लूँ मेरी मशीन के ऊपर, सॉरी ये तो पैकेज मेरे पास वो है, तो मैं एक टर्मिनल और खोल लेता हूँ। यहाँ पे मैं चेक करता हूँ कि मेरे पास ईपीएल का पैकेज इंस्टॉल है कि नहीं। तो R P M minus Q EPEL dash release package मेरे पास इंस्टॉल नहीं है, तो मैं इस पैकेज को इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो इस पैकेज को मैं यहाँ से डाउनलोड करता हूँ। ठीक है, ये मेरे पास पैकेज डाउनलोड हो गया। मैं इस पैकेज को इंस्टॉल करता हूँ। R P M minus I V H root downloads EPEL dash release, ये मेरा पैकेज इंस्टॉल हो गया। युम लिस्ट करता हूँ। ये चीज़ें हमने देख चुके हैं पहले पिछले लेक्चर्स के अंदर, हम पैकेजेस को किस तरह इंस्टॉल करते हैं, किस तरह उनको चेक करते हैं। तो ये मेरे पास ईपीएल की जो रिपोजिटरी है वो मैंने डाउनलोड कर ली है, थर्ड पार्टी रिपोजिटरी है। तो ये अब उसका उसकी कैशे कर रहा है, उसकी सारी जो डेटाबेस है वो उसको अपने पास डाउनलोड कर रहा है। ये उसने ईपीएल की रिपोजिटरी डाउनलोड कर ली है। अब मैं यहाँ पे यहाँ पे सर्च करता हूँ एचटॉप का पैकेज, तो सेंटोएस के अंदर अब यहाँ पे देखें, अगर मैं इसको पैकेज को क्लिक करता हूँ तो वो मुझे कहता है कि सबसे पहले क्या इंस्टॉल करो, R P M dash release का पैकेज इंस्टॉल करो, उसके बाद युम इंस्टॉल एचटॉप कर दो। उसकी वजह यह है क्योंकि एचटॉप का जो पैकेज है वो ईपीएल डैश रिलीज़ की रेपो के अंदर पड़ा हुआ है, तो मैं यहाँ से ईजिली युम के थ्रू इंस्टॉल कर सकता हूँ, बजाय इसको मैं मैनुअली डाउनलोड करूँ। अगर इसकी कोई डिपेंडेंसीज होंगी वो भी मुझे सॉल्व मैनुअली सॉल्व करनी पड़ेंगी, इसलिए मैं यहाँ पर ईपीएल की, की रिपोजिटरी डाउनलोड कर ली है। अगर इसकी कोई रिपोजिटरी वो डिपेंडेंसीज होंगी वो ऑटो रिजॉल्व हो जाएंगी। युम इंस्टॉल एचटॉप, ये देखें इसकी कितनी डिपेंडेंसीज हैं, इसकी तकरीबन कोई डिपेंडेंसी नहीं है इसकी पैकेज की, तो मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ। ठीक है, अब मुझसे वो जीपीजी कीज़ वो अनेबल है, तो वो कहता है उसको चेक करो, पब्लिक कीज़ को, सॉरी डबल वाई था, इसको एंटर कर दिया ये की। अब मेरे पास एचटॉप की कमांड इंस्टॉल होगी। मैं चेक करना चाहता हूँ पैकेज मेरे पास एचटॉप का इंस्टॉल हुआ कि नहीं हुआ। तो ये मेरे पास पैकेज इंस्टॉल हो गया। तो एचटॉप ये देखिए, अब यहाँ पे ऊपर आप देखें डिटेल आपको काफ़ी इंक्रीज करके, काफ़ी इन्हांस करके आपको इजीली कमांड मिल रही है, इंफॉर्मेशन मिल रही है। सबसे पहले आपको पास इंफॉर्मेशन जो ऊपर आ रही है ये मेरे पास सीपीयू की आ रही है। फर्स्ट पर और सेकंड पर। ये मेरे पास दो सीपीयू लगे हैं, मेरे पास दो कोर्स हैं मेरे पास सीपीयू के। तो जो सीपीयू वन है उसकी जो यूजेज है वो इतनी है, 12.1 समथिंग परसेंटेज है। सीपीयू टू की 7.2 परसेंटेज है। उसके बाद मेमोरी है, मेमोरी इस टाइम मेरे पास कितनी यूज़ हो रही है, 900 एम बी तकरीबन यूज़ हो रही है। स्वैप इस टाइम कोई यूज़ नहीं हो रही, छब्बीस जी बी है मेरे पास स्वैप है। उसके बाद में टास्क देखें कितने हैं, 107 टास्क हैं, एक रनिंग स्टेट के अंदर है, बाकी अब दो रनिंग स्टेट के अंदर हो गए। लोड एवरेज इसका इसी तरह पी I Ds की ये आ रही है, यूज़र्स के आ रहे हैं, ये प्रोसेस प्योरिटी आ रही है, नाइस वैल्यू आ रही है, सीपीयू प्रोसेस आ रहा है, कितने परसेंट सीपीयू यूज़ हो रहा है, मेमोरी कितने परसेंट यूज़ हो रही है, टाइम है, उसके बाद उसकी कमांड है। अब यहाँ पर देखें, अगर मैं इनमें से कोई फ़िल्टर करना चाहता हूँ तो मैं एफ फोर प्रेस करूँगा तो मैं फ़िल्टर कर सकता हूँ, और सर्च के लिए एफ थ्री, सेटअप के लिए एफ टू। अगर किसी प्रोसेस की मैंने नाइस वैल्यू सेट करनी है तो एफ सेवन, माइनस करनी है तो सेट करनी है एफ सेवन और एफ एट प्लस करने के लिए और माइनस करने के लिए, किल करने के लिए एफ नाइन और क्विट करने के लिए एफ टेन। तो फिलहाल अभी हम अगले टॉपिक के अंदर जब हम नाइस वैल्यू देखेंगे और उसके बाद किल देखेंगे तब हम चीज़ें को सेट करेंगे। तब तक के लिए हम इसमें देखेंगे आगे क्या चीज़ें आती हैं, तब हम इसको कमांड को, मैं इसको आउटपुट को ख़त्म कर रहा हूँ। हम जब नाइस वैल्यू देखेंगे तब हम दोबारा इस कमांड को ओपन करके सेट कर लेंगे या कमांड लाइन ही सेट कर लेंगे, नाइस वैल्यू को, प्रायोरिटी को हाई कर लेंगे या लो कर लेंगे, जिस तरह भी हमने उसको एडजस्ट करना होगा अपने इन्वायरमेंट के लिहाज से। उसके बाद हमारे पास आता है ग्लांस की करके देख लेते हैं, ग्लांस अगर इस पैकेज के अंदर है कि नहीं है, वो आपको भी मैं वो भी दिखा दूं। ठीक है, ये मेरे पास ग्लांस पैकेजेस भी इंस्टॉल हो गया monitoring के लिए। तो ग्लांस की आउटपुट देख लेते हैं क्या आ रही है इस टाइम। ये मेरे पास ग्लांस की आउटपुट इन्फॉर्मेशन है। इसके अंदर क्या क्या है, सीपीयू की इन्फॉर्मेशन है, यूज़र के सीपीयू के अंदर क्या क्या है वो पूछ रहा है, यूज़र की इन्फॉर्मेशन क्या है, सिस्टम इन्फॉर्मेशन क्या है और आइडियल कितना है। वो आईडी जो आ रहा था आपके पास टॉप इनपुट के अंदर, मैं अगर आपको ये टर्मिनल पे दिखाऊं, ये जो आईडी आ रहा था ये आइडियल है, 92.8% इस टाइम आइडियल स्टेट में है, वेटिंग स्टेट में 0 पॉइंट है। और इसी तरह इस टाइम स्टील इसकी क्या है, नाइस वैल्यू को आईओ वेट क्या है, लोड इस टाइम इस पर लोड कितना टू, टू कोर्स हैं, मेमोरी इसकी कितनी है, एक्टिव इसमें कितनी है, स्वैप इस टाइम यूज़ कोई नहीं हो रही, इनएक्टिव कितनी है, इसकी बफर कितना हुआ है, कैशेस के अंदर कितने हैं, टोटल मेमोरी इसकी फ्री कितनी है और स्वैप कितनी फ्री है। उसके बाद नेटवर्क की इंफॉर्मेशन आ रही है, कौन कौन से मेरे पास लैन कार्ड लगे हैं, मेरे पास दो, दो लैन कार्ड लगे हुए हैं ये ऊपर वाले। उसके बाद एक एरलो लूपबैक अडेप्टर है और ये जो दो आ रहे हैं ये मेरे पास विजुअलाइजेशन के लिए यूज़ हो रहे हैं। जब हम विजुअलाइजेशन का टॉपिक करेंगे स्टार्ट तब हम ये इन दो नेटवर्क्स को भी देखेंगे। इसके अलावा डिस्क आईओ की इंफॉर्मेशन है कि इस टाइम कौन कितनी मेरे पास डिस्क लगी हुई है और उनके ऊपर क्या इनपुट और क्या आउटपुट हो रही है। ठीक है, मैंने एच प्रेस किया तो इंफॉर्मेशन आ गई है हेल्प के लिए। तो ये मेरे पास कुछ कलर्स हैं, अगर ये कलर इस तरह आते हैं, ये मेरे ख्याल से ब्लू कलर है तो केयरफुल है, ये पर्पल है तो वार्निंग है, अगर रेड है तो क्रिटिकल कंडीशन है मेरी मेरी मशीन की। A sort process automatically, C से sort sort process by CPU, M से मेमोरी, पी से नेम, आई से आईओ रेट यानी इनपुट आउटपुट रेट। इस तरह हम अपनी मशीन को को सॉर्ट कर सकते हैं। कोई चीज़ें हाइड करनी है, शो करनी है तो उसके लिए डी, आईओ स्टैट के लिए डी है, फाइल सिस्टम के लिए एफ है, ये आप यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्विट करता हूँ। एलो टॉप monitoring लेन, अब हम देखते हैं एलो टॉप क्या कमांड करती है। Monitor Linux disk iotop. Iotop is a much similar to top command and htop command, but it has a counting function to monitor and display real-time disk in IO and process. This tool is much useful for finding the exact process and high use disk write process. मैं अगर एलो टॉप करता हूँ, LO top command not found, तो मैं इसका पैकेज इंस्टॉल कर लेते हैं। एलो टॉप का, एलो टॉप का पैकेज नहीं है, एलो सॉरी एलो टॉप नहीं है, आईओ टॉप है, sorry IO top, sorry IO top का भी पैकेज नहीं है, तो मैं इसके साथ डिस्क लगा लेता हूँ। आईओ टॉप का पैकेज है या आईओ स्टैट देख लेते हैं, आईओ स्टैट का पैकेज है कि नहीं, वो भी हमें, अच्छा आईओ स्टैट का पैकेज हमारे पास है। आईओ टॉप का पैकेज हम इंस्टॉल करते हैं, इसको देखते हैं, फिर इसमें इंफॉर्मेशन क्या आ रही है। पहले सबसे पहले हम देखते हैं iostat. Iostat input and output statistics. Iostat is simple tool that will collect and show system input and output storage device statistics. This tool is often used to trace storage device perform for performance issues, include including device, local disk, remove disk such as NFS.
जितनी भी हमारे पास डिवाइसेस होती हैं, लोकल डिस्क होती है, रिमोट डिस्क होती है या कोई एनएफएस के ऊपर शेयर की हुई डिस्क है, तो हम सारी उसकी इंफॉर्मेशन हम चेक कर रहे होते हैं, इनपुट एंड आउटपुट के उसके ऊपर क्या परफॉर्मेंस है, किस हार्ड डिस्क के अंदर इशू है, किसकी स्टोरेज फुल हो रही है, किसकी स्टोरेज पर ज़्यादा इनपुट आउटपुट हो रही हैं, वो हम सब चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखें, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर दिखा दूँ तो ये आईओस्टैट है। इस सबसे ऊपर वो यहाँ पर लिनक्स का कर्नल कर्नल वर्जन बता रहा है कौन सा है, उसके बाद उसका मशीन नेम बता रहा है, डेट बता रहा है, ये उसके बाद उसका आर्किटेक्चर बता रहा है, आगे उसके पास कोर्स के बता रहा है। तो मैं इसको ज़रा आउटपुट को कम करता हूँ ताकि आपके पास रिजल्ट सही आ जाए। इसके बाद एक कोर्स बता रहा है। उसके बाद एवरी सीपीयू में क्या बता रहा है, यूज़र परसेंटेज कितनी है, नाइस वैल्यू की परसेंटेज कितनी है, सिस्टम प्रोसेस कितनी है, आईओ वेट कितनी है, स्टील कितनी है और आइडियल कितनी है। उसके बाद डिवाइसेस के अंदर, डिवाइसेस के अंदर कितने पर के बी रीड हो रहा है डाटा पर सेकंड, कितने के बी राइट हो रहा है पर, पर सेकंड, और ये कितना राइट रीड हो गया और कितना राइट हो गया। ये मेरे पास सारी हार्ड डिस्क लगी हुई है, S D B, S D C और एस डी ए। ये जो हार्ड डिस्क है ये मेरे पास उसके लिए यूज़ होती हैं डी एम डैश ज़ीरो और डी एम डैश रेड के लिए। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको आईओस्टैट के अंदर भी मिल रही है। उसके बाद हमारे पास प्रोसेस आ गए हैं, कंट्रोल प्रोसेस, प्रोसेस को किस तरह कंट्रोल किया जाता है, kill process, P kill, P grep and kill all, sending signals हैं, लिनक्स प्रोसेस प्रायोरिटी है। तो ये हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर चीज़ें देखेंगे, सिग्नल सेंड, सेंडिंग सिग्नल्स क्या होते हैं, कंट्रोल प्रोसेस क्या होते हैं। उसके बाद हम देखेंगे प्रायोरिटी किस तरह सेट करते हैं, रीनाइस वैल्यू क्या होती है। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।